नमस्कार साथियों, स्वागत आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। second grade transfer से संबंधित एक महत्वपूर्ण आदेश आए हैं कि यदि उनका स्वेच्छा से अंतरमंडल ट्रांसफ़र हुआ है तो कार्यग्रहण और कार्यमुक्त के समय ही संबंधित मंडल की वरिष्ठता सूची से विलोपन नामांकन करने की कार्रवाई के संबंध में। सामान्य तौर पर अगर हम समझें तो ये आदेश हैं कि जैसे ही ट्रांसफ़र होता है कार्मिक का एक मंडल से दूसरे मंडल में द्वितीय श्रेणी कार्मिक का, तो उसका जो वरिष्ठता की जो सूची है उसका विलोपन हो जाता है और उसका जो क्रमांक है वो पुनः नए मंडल में सबसे लास्ट में आ जाता है। आगे बढ़ते हैं कि प्राय यह देखने में आया है कि द्वितीय श्रेणी अध्यापक पद पर कार्यरत कार्मिक अन्य मंडल में स्थानांतरण होता है तो उसकी वरिष्ठता का विलोपन लंबे समय तक नहीं किया जाता है। साथ ही जिस मंडल में कार्मिक स्थानांतरित होता है उस मंडल की वरिष्ठता सूची में उसका नामांकन नहीं किया जाता है। अब तक ऐसा होता आया आया है कि एक कार्मिक का मान लीजिए सेकंड ग्रेड कार्मिक है, उनका ट्रांसफ़र किसी दूसरे मंडल में हो गया तो उनकी seniority जो है वो पुराने मंडल में भी चलती रहती है, वहाँ से हटाते नहीं हैं और नए मंडल में भी नहीं जोड़ते हैं। तो इस समस्या के समाधान के लिए अब आदेशित किया गया है कि कार्मिक स्थानांतरण एक मंडल से अन्य मंडल में स्वयं की प्रार्थना पत्र पर हो तो संबंधित संस्था प्रधान कार्मिक से नामांकन विलोपन निर्धारित आवेदन पत्र प्राप्त कर ही कार्य मुक्त कार्य ग्रहण की आवश्यक कार्रवाई करे। अब क्या होगा कि जैसे ही ट्रांसफ़र होंगे तो कार्य मुक्ति के समय और कार्य ग्रहण के समय ही संबंधित जो आवेदन होगा seniority लिस्ट में नाम जुड़वाने का या फिर विलोपन का, वो तुरंत ही भरवा दिया जाएगा, उसके पश्चात ही उनको कार्यमुक्त किया जाएगा। आवेदन उचित माध्यम से संभाग कार्यालय को प्रेषित करने हेतु पाबंद करें। संभाग कार्यालय प्राप्त आवेदनों का परीक्षण कर यथाशीघ्र प्रपत्र छः, जो प्रपत्र छः होता है वरिष्ठता विलोपन आदेश के लिए आवश्यक रूप से जारी करें और जारी आदेश प्रपत्र जीरो छः निदेशालय में प्रति स्थानांतरित संभाग कार्यालय को आवश्यक रूप से दें। यानी कि यदि उनको कार्यमुक्ति करना होगा या कार्य ग्रहण करेंगे तो जो जीरो छः है वो भरवा लिया जाएगा उनसे, जो कि वरिष्ठता विलोपन के लिए होगा। संभाग कार्यालय कार्मिक का नामांकन अंतरमंडल स्थानांतरण के कारण नियमानुसार नामांकन की कार्रवाई सुनिश्चित करके वांछित आदेश निदेशालय को समयबद्धता से प्रेषित करेंगे। एक मंडल से दूसरे मंडल पर जो seniority का जो विलोपन होता है वो तो होता ही है, लेकिन इससे ये फ़ायदा होने वाला है कि जो भी कार्य पेंडिंग होंगे वो जल्दी से हो जाया करेंगे और कार्य मुक्ति के समय ही ये सारे कार्य करवा लिए जाएंगे, जो कि अच्छी बात रहेगी। उम्मीद करता हूँ कि जानकारी अच्छी लगी होगी। आप लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching this video.